ये ना ही कोई इडली है या फिर वड़ा। poha और सूजी का इस्तेमाल करके हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट। अगर आप मॉर्निंग में क्विक, इजी और इंस्टेंट ब्रेकफास्ट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए ये बिल्कुल परफेक्ट ऑप्शन है। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। इसे आप चाहे तो लंच बॉक्स या फिर टिफ़िन में भी भेज सकते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम poha ले लेंगे। तो यहाँ पे एक कप के जितना मैंने जाड़ा poha ले लिया है। इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले तो। डेढ़ कप पानी में इसे वॉश कर लीजिए और उसके बाद ये जो पानी है ना उसे हम फेंक देंगे। हमारा poha बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इसमें हम एक कप के जितना सूजी ऐड कर लेंगे और आधा कप के जितना दही ले लिया है। सूजी आप चाहे तो बारीक वाली भी यूज़ कर सकते हैं या मोटी वाली जो सूजी है ना वो भी चल जाएगा। और जितना आप रवा लेंगे उसका आधा हिस्सा ही आप दही लीजिए। अब यहाँ पे मैंने एक कप के जितना पानी डाल दिया है और इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद ये जो मिश्रण है ना, वो सारे मिश्रण को हम ट्रांसफ़र करेंगे एक ग्राइंडर के जार के अंदर। पहले हमने एक कप पानी यूज़ किया था, अब और एक कप पानी इसके अंदर डाल देंगे क्योंकि जो सूजी है ना वो काफ़ी ज़्यादा पानी सोख करती है। तो टोटल मैंने यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। इसे ग्राइंड कर लीजिए और एकदम स्मूथ बैटर रेडी कर लीजिए इसका। देखिए लग रहा है ना एकदम परफेक्ट बैटर और वो भी इंस्टेंट बन के रेडी हुआ है। अब इसमें नमक ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार और नमक ऐड करने के बाद आप मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से। अब इसमें हम कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ गाजर, कॉर्न्स, कटा हुआ प्याज, कटे हुए हरी मिर्च, हरा धनिया डाल देंगे मुट्ठी भर इसके ऊपर और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें कैप्सिकम, उबला हुआ मटर भी ऐड कर सकते हैं। अब आधा साशे हम इसमें इनो का डाल देंगे और मिक्स कर लीजिए अच्छी तरीके से। अगर आपके पास इनो नहीं है तो हाफ टी स्पून के जितना आप इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने तड़का पैन का यूज़ किया है। पहले तो आप इसे अच्छे से गर्म कर दीजिए, कुछ बूंदे ऑयल की ड्रिजल कर देंगे उसके बाद ऊपर से और दो लैडल फुल ऑफ बैटर इसके ऊपर डाल देंगे। फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखिए और इसे ढककर हम लगभग एक मिनट के लिए पकाएंगे। अब एक स्पून का इस्तेमाल करके हल्के हाथों से इसे पलट दीजिए।
और पलटने के बाद फिर से इसे एक मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ढककर। उसके बाद आधा चम्मच तेल हम साइड से ड्रिजल कर लेंगे। वैसे तेल की जगह आप चाहे तो बटर या फिर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो देखिए दोनों साइड से ये एकदम परफेक्ट पककर रेडी हो गया है। बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। बिल्कुल इसी तरीके से आप सारा बैटर इस्तेमाल करके बना लीजिए poha और सूजी का एकदम टेस्टी नाश्ता। अगर वेजिटेबल्स खाने के लिए कोई मुंह बना रहा है ना, तो ये वाला नाश्ता उन्हें खिला के बताइए। इसे यहाँ पर मैंने सर्व किया है नारियल की चटनी के साथ, या फिर आप चाहे तो इसे केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और अगर आप इसे बिना तेल के बनाना चाहते हैं तो फिर इडली स्टैंड में बनाइए। खाली आपको ग्रीस करना पड़ेगा इडली स्टैंड को और उसके बाद बैटर भर दीजिए और आपकी सूजी और पोहे की बिल्कुल टेस्टी इडलीज बनकर तैयार हो जाएंगी। इसे आपको 12 मिनट के लिए स्टीम करना पड़ेगा इडली स्टैंड में। चलिए एक मैं इसे तोड़कर भी बताती हूँ आपको। अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट लग रहा है ना, फुल ऑफ vegetables. आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा लगे तो Like, Share और Subscribe कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.